अस्सलाम वालेकुम बेटा, आज हमने अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करना है हमारे इस चैप्टर का, हमारे इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है, उसके बाद फिर हम कल इसकी एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। आज हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमने प्लैनेट्स के बारे में पढ़ा था, हमने तीन प्लैनेट्स पढ़ लिए थे, मरकरी, वेनस, अर्थ, मार्स, ठीक है। आज हमने पढ़ना है जुपिटर के बारे में। कौन किसके बारे में पढ़ना है? जुपिटर के बारे में। वो कहता है जुपिटर प्लैनेट जो है वो आपके पास फिफ्थ प्लैनेट है, जुपिटर पाँचवें नंबर पे प्लैनेट है और ये सबसे बड़ा प्लैनेट है। ये क्वेश्चन हमने लास्ट टाइम भी किया था। जुपिटर सबसे बड़ा प्लैनेट है इन तमाम प्लैनेट्स के अंदर, जितने भी सैयारे हैं उन तमाम के अंदर जुपिटर हमारे पास सबसे बड़ा प्लैनेट है। और ये प्लैनेट जो है वो गैसेस से मिलके बना हुआ होता है, जिसकी वजह से इस पर लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है। और इसके अलावा इसके ऊपर रेड कलर के निशान होते हैं, जिसे आप कहते हैं, जिसे हम कहते हैं धब्बे, निशान होते हैं जिस इसकी सरफेस के ऊपर रेड कलर के धब्बे होते हैं, जिस जो इसको फेमस करते हैं, यानी कि जो इसको मशहूर करते हैं। और ये अपना एक चक्कर कंप्लीट करता है ट्वेल्व ईयर में, बारह साल में अपना एक चक्कर कंप्लीट करता है सूरज के गिर्द, ठीक है। कितने अरसे में कंप्लीट करता है? ट्वेल्व ईयर, बारह साल के अंदर ये अपना एक चक्कर कंप्लीट करता है। और इसके टोटल सिक्सटी सेवन मून्स हैं। कितने मून्स हैं जुपिटर के? सिक्सटी सेवन मून्स हैं। ये सबसे बड़ा प्लेनेट है, इसलिए इसके मून्स क्या हैं? सबसे ज़्यादा हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है सैटर्न। सैटर्न आपके पास सिक्स नंबर पे प्लेनेट है सो, सोलर सिस्टम के अंदर, और ये इसके गिर्द एक रिंग मौजूद होती है, यहाँ पे आपको नज़र भी आ रही होगी लाइट कलर की रिंग मौजूद होती है, जिसकी वजह से ये फेमस होता है। और ये जुपिटर के बाद दूसरे नंबर पे सैटर्न है, जो सबसे लार्जेस्ट प्लेनेट है सोलर सिस्टम के अंदर। पहले नंबर पे लार्जेस्ट प्लेनेट सैटर्न है और दूसरे नंबर पे लार्जेस्ट प्लेनेट, सॉरी पहले नंबर पे लार्जेस्ट प्लेनेट जुपिटर है और दूसरे नंबर पे सैटर्न है। ये दो प्लैनेट्स हैं। और जुपिटर के बारे में हमने पढ़ा था, ये बारह साल के अंदर अपना एक चक्कर कंप्लीट करता है और सैटर्न है थर्टी ईयर, तीस साल के अंदर एक चक्कर कंप्लीट करता है अपना, ठीक है। कितने साल में अपना एक चक्कर कंप्लीट करता है? थर्टी ईयर। और इसके अलावा इसके सिक्सटी टू मून्स होते हैं। कितने चांद हैं जुपिटर के? Sixty two moon. Next आपके पास है यूरेनस। It is, ये आपके पास सेवन्थ प्लेनेट है, सातवें नंबर पे प्लेनेट है और ये गैसेस से मिलके बना होता है। ये प्लेनेट भी किससे मिलके बना होता है? गैसेस से मिलके बना होता है। और इसका कलर जो होता है वो ग्रीनिश होता है। कौन सा कलर होता है? ग्रीनिश कलर होता है। और ये अपना चक्कर, एक चक्कर 84 डेज में कंप्लीट करता है। कितने अरसे में कंप्लीट करता है अपना एक चक्कर? 84 डेज। और इसके 27 मून्स हैं। कितने मून्स हैं इसके? 27 मून्स, ठीक है। आपके पास नेक्स्ट है नेपट्यून। ये आपके पास एट्थ प्लेनेट है सोलर सिस्टम के अंदर।
और ये भी गैसेस से मिलके बना होता है। जैसे कि ये ये प्लैनेट भी गैसेस से मिलके बना होता है और हम, और ये सबसे ज़्यादा ठंडा प्लैनेट होता है। जैसे जैसे प्लैनेट्स सोलर सोलर सिस्टम में प्लैनेट सूरज से जैसे जैसे दूर जाते जाते हैं, वो <clears throat> ठंडे होते जाते हैं, यानी कि उनकी सरफेस जो होती है वो ठंडी होती जाती है। अब जैसे कि ये प्लैनेट लास्ट प्लैनेट है, सबसे आखिरी प्लैनेट है, तो ये तमाम प्लैनेट्स की निस्बत बहुत ज़्यादा ठंडा है। क्या है? बहुत ज़्यादा ठंडा है। और ये अपना एक चक्कर सूरज के गिर्द 165 ईयर्स में कंप्लीट करता है। 165 ईयर्स में अपना एक चक्कर कंप्लीट करता है। और इसके टोटल 14 मून्स हैं। कितने चांद हैं इसके? इसके टोटल 14 मून्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है प्लूटो। प्लूटो लास्ट प्लैनेट है आपके पास, ड्वार्फ प्लैनेट है। इस प्लैनेट को ड्वार्फ प्लैनेट इसलिए कहा जाता है, ये इसको प्लैनेट इस, इसलिए कंसीडर नहीं किया जाता क्योंकि ये प्लैनेट्स की रिक्वायरमेंट को, यानी कि जो जो चीज़ें प्लैनेट्स के अंदर होती हैं उसको पूरा नहीं करता। और ये साइज़ में भी बाकी प्लैनेट से बहुत ज़्यादा छोटा होता है, साइज़ में भी बहुत ज़्यादा क्या होता है, छोटा होता है, इसीलिए इसको ड्वार्फ प्लैनेट कहा जाता है क्योंकि ये बाकी प्लैनेट्स की निस्बत साइज़ में बहुत ज़्यादा छोटा होता है, ठीक है। ये थे हमारे पास एट प्लैनेट के बारे में। अब इससे रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन और क्वेश्चन नंबर एटीन। पहला है which planet is fifth planet from the sun. Which planet is fifth planet, sorry fifth from the sun. Next है which is the second largest planet in solar system, ठीक है। ये दो क्वेश्चन है, अब मैं आपको इनके आंसर बता देती हूँ। पहला है question number seventeen. Question number seventeen का आंसर ये है जुपिटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर है Jupiter. Which is the fifth, which planet is the fifth planet from the sun. और नेक्स्ट आपके पास है Saturn, second largest planet. Question number eighteen का आंसर है सैटर्न, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर है जुपिटर और क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर है सैटर्न। ये आपके पास दो क्वेश्चन है, ठीक है, और ये दोनों ही क्वेश्चन आपने अपने होमवर्क पे करने हैं। मैं क्वेश्चन आप लोगों को फिर से दिखा रही हूँ, क्वेश्चन फिर से दिखा रही हूँ, आप लोग दोबारा से देख लें और ये दोनों क्वेश्चन ही आपने अपने होमवर्क पे करके आने, ठीक है। होमवर्क आपको पता है, आपने अपना होमवर्क फ्राइडे वाले दिन सबमिट करवाना होता है। देखिए, which planet is fifth from the sun, which is the second largest planet in solar system. ये दो क्वेश्चन है आपके, ठीक है, और ये दोनों ही आपने होमवर्क पे करने हैं और होमवर्क का आपको पता है आपने फ्राइडे वाले दिन सबमिट करवाना होता है, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।